मैं भारत को भारती अताकी मानमिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा भूँँ तो जादा तर अटेप 99% सुबह ढ़ी वजे से साड़े चार वजे के बीच मैं ही आते हूँ उस समय के लिए क्या करें, बहुत देज पेंट होगा, बहुत देज तकली पाएगी, तो मैं आपको एक दवा का नाम बताता हूँ, वो सब नोट करके रखें, ये रामबान दवा है, बहुत सस्ती आती है, होमियोपैथी की दुकान में ये मिलेगी, इस दवा को आप इस्तेम रखी में, वो बिल्खुल ऐसे ही खाम करती है, आपको मरने से तो बचा ही लेगी, उस दवा का नाम है, A-C-O-N-I-T-E, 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 इसके आगे एक नंबर लिखना पड़ेगा, नंबर मही मिलेग पांच मिली लिटर की शीशी खरीद के रखिये, दस रुपई की आदिये, और उतनी शीशी से सौ लोगों की जिन्दगी आप बचा सकते, क्या करना है इसको, जब बहुत तेज अंजाइना का पेन है, हर्ट एरिया में, हर्ट हीजल में बहुत तेज पेन हो रहा है, इस पांच मिनट के बाद, फिर को है का और रिलीफ हो गया, और एक बार डाल दीजे, बस तीन बार डाल के छोड़ दीजे, और भूल जाए और उसको भी कह दीजे कि तुम भी भूल जाओ, फिर कुछ प्राब्लम नहीं है, डॉक्टर के पास भी जाने की जरूरत नहीं है, एं अब क्या करना है, वो मैं पीछे सब बता चुका हूँ, उसका घी बदलवाएए, उसका तेल बदलवाएए, उसका दूद बदलवाएए, भैस का पी रहा है तो गायका लाएए, घी ला रहा है तो गायका लाएए, फिर उसको कह ये नमक बदलो, फिर छिविके वाली डाले यह सब उसको शुरू कर दीजिए उत्ती डाइप और पांचे महीने के बाद वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा एक ड्रॉप डाला आप फाइव तो सेवन मिनिट दूसरा डाल दिया फाइव तो सेवन मिनिट तीसरा डाल दिया बस तीन ड्रॉप डाल के फोड़े यह एक छोटी सी जानकाई मैंने आपको हर्ट और हर्ट से होने वाली प्रॉप्लम्स के बारे में दी है